तो स्वागत है आप सभी का आपके channel education for better tomorrow में। आज हम आपको बताने जा रहे हैं UP CHO की जो 2800 VACANCY के लिए एग्ज़ाम हुआ था 9 और 10 सितंबर 2021 को, उसका EXPECTED CUTOFF क्या रहने वाला है। हम कैटेगरी वाइज एनालिसिस कर रहे हैं आपके द्वारा दिए गए रिव्यूज़ के आधार पे। बहुत सारे लोगों ने मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज करके बताया कि मेरा पेपर किस तरीके का रहा है और पेपर एक दिन टफ आया था और पहले वाले दिन लीनिएंट पेपर था। लीनिएंट कहने का मतलब इतना भी नहीं था कि बहुत इजी था, बट ठीक ठाक पेपर था और जो सेकेंड डे था उसका पेपर हार्ड हुआ था। तो इसके लिए आपको परेशान नहीं होना है, हम आपको बताएंगे कि क्यों परेशान नहीं होना है। तो हमारे साथ बने रहिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए जिन्होंने अभी तक नहीं किया है, और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें जिससे इन्फॉर्मेशन बाकी लोगों तक भी पहुंच सके, बाकी लोगों तक भी जानकारी पहुंच सके। तो चलिए हम आपको कैटेगरी वाइज एनालिसिस करके बताएंगे जनरल का क्या कट ऑफ होगा, ईडब्ल्यूएस का क्या होगा, ओबीसी, एससी, एसटी का क्या होगा कट ऑफ। तो सबसे पहले हम आपकी उस समस्या को समाधान कर देते हैं जो आपको ये लगता है कि 9 तारीख वाला पेपर इजी था, 10 तारीख वाला पेपर बहुत हार्ड था, हमारा नहीं हो पाएगा। तो ऐसी बात नहीं है। इसमें क्या होता है कि इक्वी परसेंटाइल मेथड यूज किया जाता है। इक्वी परसेंटाइल मेथड क्या होता है, तो इसको आसान भाषा में अगर समझे तो दोनों ही दिनों का जो एवरेज रिजल्ट है उसका मीन निकाला जाता है और उसके हिसाब से जो हार्ड पेपर होता है उसमें कुछ बोनस अंक ऐड कर दिए जाते हैं, जिससे कि कोई पार्शियलिटी ना हो किसी कैंडिडेट के साथ, सबके साथ एक जैसा समान व्यवहार हो सके, इसलिए ये इक्वी परसेंटाइल मेथड यूज किया जाता है। ये वैसे कंडीशन में यूज किया जाता है जब पेपर एक शिफ्ट से ज़्यादा शिफ्ट में हो रहा हो, मतलब एक के अलावा ज़्यादा शिफ्ट में हो रहा है, क्योंकि नंबर ऑफ स्टूडेंट ज़्यादा है, कोविड प्रोटोकॉल को भी फॉलो करना था, तो इसलिए ये एक से ऐसा बिहार CHO के एग्ज़ाम में भी हुआ था और लगभग हर एग्ज़ाम्स में जहाँ ज़्यादा कैंडिडेट्स अपीयर होते हैं और या फिर एक शिफ्ट से ज़्यादा शिफ्ट में पेपर हो रहा है तो वहाँ पे इक्वी परसेंटाइल मेथड यूज़ किया जाता है, जिसमें मीन निकाल के फाइनल एनालिसिस किया जाता है और उसके आधार पे कितने अंक ऐड किए जाने हैं बोनस मार्क्स के तौर पे इक्विवेलेंट करने के लिए वो किया जाता है। तो ठीक है, इसके लिए आपको टेंशन नहीं लेना है कि आपका पेपर हार्ड था, आपका इजी था। अब इजी था जिनका, उनके तो नंबर आ ही रहे हैं, तो उनको इसलिए परेशान नहीं होना है कि हार्ड वाले को बोनस मिल रहा है। ठीक है, सबके साथ एक समान व्यवहार किया जाएगा। अब चलिए हम कैटेगरी वाइज देखते हैं। उससे पहले जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें, जिससे इन्फॉर्मेशन बाकी लोगों तक भी पहुंच सके, बाकी लोगों की भी हेल्प हो सके। चलिए सबसे पहले हम देखते हैं जनरल का कट ऑफ ये रहने वाला है 58 टू 62, ये 58 टू 62 रहने वाला है जनरल का कट ऑफ। अब हम देखते हैं ई डब्ल्यू एस का क्या कट ऑफ रहने वाला है। तो ई डब्ल्यू एस का जो कट ऑफ है वो रहने वाला है 50 टू 55। जी हाँ, 50 टू 55 ई डब्ल्यू एस का कट ऑफ रहने वाला है। अब ओ बी सी की बात करें तो ओ बी सी का 52 टू 57 रहने वाला है, 52 टू 57 ओ बी सी का कट ऑफ रहने वाला है। अब एस सी की बात करें तो 48 टू 52 कट ऑफ होगा, एससी 48 टू 52। एसटी की बात करें 45 टू 50 कट ऑफ होगा। तो ये थी कट ऑफ की बात और इक्वी परसेंटाइल मेथड से किस तरीके से फाइनल रिजल्ट प्रिपेयर होगा। अब एक्सपेक्टेड जो रिजल्ट है वो आएगा, जो हमारी प्रोबेबिलिटी है कि वो इस मंथ के लास्ट में या अक्टूबर तक आए, बट यूपी में कभी-कभी प्रोबेबिलिटी काम नहीं करता, तो बेटा श्योरली तो नहीं बता सकते, बट हाँ मैक्सिमम प्रोबेबिलिटी है सितंबर लास्ट और से लेके अक्टूबर मिड तक आपका रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया जाएगा, प्रोविजनल लिस्ट। उसके बाद आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए फर्दर नोटिफाई किया जाएगा। तो ये थी जानकारी, आशा करते हैं आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी यूजफुल हुई होगी। ऐसे ही अपडेट्स भरी इन्फॉर्मेशन भरी वीडियोज पाते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें, जिससे इन्फॉर्मेशन बाकी लोगों तक भी पहुँच सके, बाकी लोगों की भी हेल्प हो सके। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।